अक्सा विमन्स डिटी कॉलेज एक ऐसा इंस्सिट्यूट जहां 100% फीमेल स्टाफ है मुंबई के संटी विमन्स युनिवर्सिटी से एफिलेटेड इस कॉलेज ने तीन मार युनिवर्सिटी लेवल पर गोल मेडल हासल किया है और कई स्टुडेंस अच्छी पोस्ट पर है बी ए और बी एस सी का 100% रिजल्ट आता है बी ए, बी एस सी, बी कॉम के साथ साथ डी एमल्टी और पेरामेडिकल के कोर्सिट भी नहाँ चलाए जाते है और इस साल इस सी ये भी शुरू किया गया है इन कोर्सिट के जरीए कम से कम वक्त में एक अच्छी फील में जॉब कर सकती है ये कोर्स एस सी और एस सी के बाद स्टूडिन्स कर सकते हैं लास्ट डीड ओफ एडमिशन 31st ऑगस्ट है कॉन्टेक डीटेल स्क्रीम पर है माराश एसेंब्ल एलेक्शन्स के लिए सभी पॉलिटिकल पार्टी ने अपने अपने तौर से तयारी शुरू कर दी है मायम पर्टी दौरा भी एलेक्शन के लिए पांच उमीदवारों के नाम का एलान किया जा चुका है मायम पर्टी ने महाविकास आगाडी में शामिल होने की खौहिश जाहिर की थी लेकिन फिलहाल कोई फैसला ना होने की वज़ह से पाठी ने खुद के पांच उमीदवारों के नाम का एलान किया और बागी उमीदवारों के नाम के लिस्ट भी जल्द जाहिर करने का इशारा दिया कल्यान में एक ओर्टो रिक्षा ड्राइवर ने पैसिंजर चहतेरा के साथ छेर चाड़ की बताया गया कि चात्रा रिक्षा में सवाल होकर अपने घर जा रही थी लेकिन रिक्षा ड्राइवर ने उसके साथ बचसुलू की शुरू की और बोलने के बावजूत रिक्षा नहीं रोकी घबरा कर चात्रा ने चलती रिक्षा से चलांग डगा दी और घर जाकर सारा मामला इस मामले में पुलिस द्वारा तहकीकात कर आरोपी ज्राईवर को गिरफतार किया गया है. माराज के नागपूर में भाशपा अध्यक्ष के बेटे ने अपनी कार से कई वाहनों को टक्करमारी जिसमें कई लोग घाइल होंται. पुलिस ने आरोपी को गिरफ़तार किया जिसे फिलहाल जमानत पर बाहर निकाला गया है इस मामले में भाज़पाध्यक्ष द्वारा बयान दिया गया कि इस मामले की निश्पक्ष चांच की जाए और दोशी को कानून के हिसाब से सजा दी जाए क्योंकि कानून सब के लिए बराबर है भीवंडी में जानी मानी अनसार मौलब आजी मारकित का वीडियो आप इस वक देख रहे हैं यहाँ इलाके में गटर का गंदा पानी बह रहा है और लोग इसी तरहा खरीदी और बिक्री के लिए मजबूर है शिकायत के बावजूद मनपर द्वारा सफाई नहीं की जा रही है और जब मनपर कर्मचारी सफाई के लिए आते हैं तब भी अच्छी तरह सफाई नहीं की जाती पिछले कई महीनों से लोग इस मसले से परिशान हैं और मनपर सिराहत की मांग कर रहे है भीवंडी के रोशन बाग इलाके में रास्ते पर बिना सेफ्टी के काफी बड़ा गढ़ा खोदा गया है इस गढ़े के आसपास कोई सेफ्टी बेरिकेडिंग नहीं की गई है जिस वज़ा से अकसर वाहन चालक इसमें गिर जाते हैं और अगर सुरते हाल इसी तरहा बरकरा रही तो एक दिन बड़ा हादसा हो सकता है और किसी वाहन चालक की जान भी जा सकती है माराश में जहां एसेंबिल एरेक्शन्स की तयारी की जा रही है वहीं महा यूटी सरकार द्वारा सेप्टेंबर की महीने में अब तक तोटल 484 गवर्मेंट ओडर्स यानि जी आर्डस जारी किये गए हैं और पांच दिनों में 370 ओडर्स जारी किये गए हैं जिनमें सरकारी स्कीम्स पेश की गई हैं अचार सहीता लगने के बाद स्केम्स की मंजूरी का काम रोग दिया जाएगा हाला कि माली इमदाद वाले स्केम्स जारी रहेंगी खाने घोड बंदर रोट पर एक बार फिर सड़क हादसे में 11 लोग खायल हो गया बताया गया कि ST बस ड्राइवर ने किसी वज़ा से बस पर से कंट्रोल खो दिया और यात्रियों से भरी बस मेट्रो पिलर में जाटक रहें इस हादसे में 11 लोग जफ्मी हुए जिनने इलाज के लिए मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में भरती करवाया गया इस मामले की जाच की जा रही है भीवंडी भुईवारा पुलिस टेशन के अंतरगत एक तेज रफतार घोडे ने 35 साला शखस को टकर मार दी जिसमें शखस बुरी तरह घायल हो गये खबरों के मताबिक शखस अपनी दो पहिया वाहन पर सवार थे तभी ऑपोजिट डिरिक्शन से एक तेज रफतार घोड़ा उनकी तरफ आया और घोडे ने शखस को टकर मार दी पुलिस ने इस मामले में घोडे के ओनर पर मुख्तलिफ धाराओं के तहर मामला दर्श किया सेंट्रल रेलवे द्वारा आज अनाउंस किया गया कि टेकनिकल इशू की वज़ा से थाने और पनवेल के दर्मियान चलने वाली ट्रेंस अफेक्ट होने वाली हैं और इशू को जल से जल रिजॉल्व करने के लिए मिंटेनिंस टीम मौके पर पहुँच गई है यात्रों स साई बाबा से नई बस्ती तक रोड पर लोग भारी ट्रैफिक जाम में भसे रहे